शेख हसीना जो है उसको बहुत लोग पसंद नहीं करते हैं। शेख हसीना भारत के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें तो भारत डेफिनेटली शेख हसीना को प्रेफर करती है। और
अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my channel. Hope आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम Suman है, आप देख रहे हैं Suman Reactions। यहाँ पे जी बात करते हैं विक्ट्री की। शेख हसीना की विक्ट्री हुई है तो यहाँ पे india की जानिब से कहा जा रहा है कि victory of Sheikh Hasina is victory of RAW in bangladesh। अब यहाँ RAW की विक्ट्री क्यों हुई है bangladesh में, indian media इस पे बात कर रहा है और indian media ने बहुत ज़्यादा खुल के बयान किया है कि किस तरह bangladesh के साथ रिलेशंस उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, क्योंकि bangladesh और india के दरमियान जो बाउंड्रीज़ हैं, जो बॉर्डर शेयरिंग है वो बहुत ज़्यादा है। इसलिए india के लिए bangladesh के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत रखना सबसे जो अहम प्रायोरिटी है। अब यहाँ पे जी indian media बता रहा है कि किस तरह अमेरिका के साथ जंग में india ने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए, फिर bangladesh को इंडिपेंडेंट बनाया और अब किस तरह bangladesh के थ्रू वो बहुत सारी चीज़ें जो हैं उनको सेटल डाउन करना चाहता है। बहुत खुले अल्फाज में ये बयान किया गया है। अभी मैं आप लोगों से ये रिपोर्ट शेयर करती हूँ। बहुत इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है, ये बहुत लंबी है, अगर आप लोगों ने पूरी सुननी हो तो आप जाके सुन सकते हैं, लेकिन अभी जो मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ वो आप लोग मेरे साथ देखें और पूरी जाके चैनल पे देखें। वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाजमी लाइक करें। चलते हैं, देखते हैं वीडियो।
bangladesh में हाल ही में अभी इलेक्शन हुए हैं और इस इलेक्शन में आप जानते हैं कि शेख हसीना जो अवामी लीग की लीडर हैं उनकी जीत हुई है। शेख हसीना जो है उसको बहुत लोग पसंद नहीं करते हैं। शेख हसीना भारत के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें तो भारत डेफिनेटली शेख हसीना को प्रेफर करती है। और भारत के प्रेफरेंसेस का सबसे बड़ा रीज़न ये भी है कि शेख हसीना का जो रेजीम है वो थोड़ा सा सेकुलर है इन कंट्रास्ट टू जो बाकी वहाँ पर पार्टीज़ हैं। पर अवामी लीग केवल एक पार्टी नहीं है bangladesh में। bangladesh में चार बड़ी पार्टियां हैं जिसमें से अवामी लीग एक है, bangladesh नेशनलिस्ट पार्टी दूसरी है और बीएनपी जो bangladesh नेशनलिस्ट पार्टी है इसकी लीडर है खलीदा ज़िया। और खलीदा ज़िया का ट्रैक रिकॉर्ड ये है कि वो बिल्कुल एक प्रकार की सेकुलर नेता नहीं है और वो जनरली इस्लामिस्ट एजेंडा चलाती है। इसी रीज़न से जो bangladesh की तीसरी पार्टी है जमात, उसका और बीएनपी का रिलेशन हमेशा बड़ा क्लोज होता है। और आज की डेट में bangladesh में एक नया अंडर करंट जो over a period of time पिछले कई सालों में इमर्ज किया है वो है जतिया पार्टी।
तो ये चार पार्टियां हैं बेसिकली bangladesh के कॉन्टेक्स्ट में। एक डेमोक्रेटिक कंट्री होने के नाते यहाँ पर हमेशा चुनाव होते आए हैं, लेकिन क्योंकि शेख हसीना की कुछ पिछले समय से ज़्यादा ही विक्ट्रीज हो रही हैं इस इलेक्शन में, तो जाहिर सी बात है कि शेख हसीना की इन विक्ट्रीज में बहुत सारे लोगों का इंटरेस्ट नहीं है, जिसमें से सबसे बड़ा US है। हमें समझने की आवश्यकता यह है कि अमेरिका आज की डेट में शेख हसीना को पसंद क्यों नहीं करता, अमेरिका ने शेख हसीना के ऊपर क्या-क्या दबाव डालने की कोशिश करी और इस कॉन्टेक्स्ट में शेख हसीना की इवेंचुअल विक्ट्री से पहले भारत की research and analysis wing R N A W ने इवेंचुअली bangladesh में क्या रोल प्ले किया। तो आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सारे एस्पेक्ट्स के ऊपर चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहली बात यह है कि bangladesh जो है वो बना तो 1971, 1971 में, लेकिन bangladesh के बनने से पहले वो टेरिटरी ईस्ट पाकिस्तान की हुआ करती थी। हमारा इंटरेस्ट ईस्ट पाकिस्तान की टेरिटरी में लगभग 1950 से 1960 के दशक से हुआ। 1950-60 के दशक में इंटरेस्ट हमारा इस कारण से हुआ क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान की टेरिटरी उस समय प्रयोगशाला बनी हुई थी आईएसआई ऑफ पाकिस्तान की तरफ से और अमेरिका की सीआईए की तरफ से शीत युद्ध यानी कि कोल्ड वॉर के दौरान। और कोल्ड वॉर के दौरान ये पूरा जो इलाका था जो ईस्ट पाकिस्तान का था, इस टेरिटरी में आईएसआई सीआईए मिलकर भारत के जो नॉर्थ ईस्ट के इलाके थे उन इलाकों में इंसर्जेंसीज को प्रमोट करती थी और जितने भी नॉर्थ ईस्ट के इलाकों में इंसर्जेंसीज की स्थापना हुई उनको आर्म्स एमुनिशन मिला, वो सारी की सारी चीज़ें ईस्ट पाकिस्तान से बहुत सरल तरीके से आईएसआई सीआईए कंट्रोल करा करती थी। तो सबसे पहली चीज़ भूलिएगा मत कि अमेरिका का इंटरेस्ट ईस्ट पाकिस्तान में पाकिस्तान के थ्रू पहले से ही बहुत समय से बना हुआ था। तो जाहिर सी बात है कि ईस्ट पाकिस्तान की जो Bangla स्पीकिंग, बंगाली स्पीकिंग ब्यूरोक्रेसी थी, आर्मी थी, उन सभी के अंदर सीआईए के, आईएसआई के एसेट्स ऑलरेडी थे। अब क्योंकि नॉर्थ ईस्ट का एक ऐसा इलाका जहाँ, जहाँ पर ये इंसर्जेंसीज को प्रमोट किया जाता था, इस कॉन्टेक्स्ट में 1965 की भारत पाक की जंग के बाद भारत की सरकार ने जब उन्नीस सौ अड़सठ, 1968 में भारत की research and analysis wing R N A W का क्रिएशन किया, तो आर एन ए डब्ल्यू के क्रिएशन के बाद ये निर्णय लिया गया कि आर एन ए डब्ल्यू को सबसे पहला टास्क दिया जाएगा कि to pay Pakistan back in the same coin. अब ये स्ट्रेटजी बड़ी इंपॉर्टेंट इसलिए थी क्योंकि अगर आप उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस का जंग देखें जो भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ और उसके बाद इवेंचुअली 1965 का जंग देखें, तो ये दोनों की दोनों जंगें जो भारत और पाकिस्तान के बीच हुई, ये जंगें हुई बेसिकली कश्मीर को लेके। अब समय ये आ चुका था 1968 में कि भारत की research and analysis wing को ये बोला गया कि अगर पाकिस्तान बार-बार भारत को प्रोवोक करके ये बोलना चाहता है कि मैं आपसे आपका कश्मीर छीनूंगा, तो हमने आर एन ए डब्ल्यू को ये इंस्ट्रक्शन कैटेगोरिकली दे के बोला कि आप पाकिस्तान की एक टेरिटरी छीन के उसको वो फील कराइए कि वो फीलिंग कैसी होती है जब आपका खुद का एक टुकड़ा चला जाए, क्योंकि पाकिस्तान तो सिर्फ इस चीज़ की कोशिश कर रहा था, तो हमने उनको वो कोशिश सक्षम करके फील करवाई। इस कॉन्टेक्स्ट में 1968 में जब आर एन ए डब्ल्यू का क्रिएशन हुआ, उस समय आर एन ए डब्ल्यू ने अपनी सारी एनर्जी ईस्ट पाकिस्तान की ओर लगाई। ईस्ट पाकिस्तान में उस समय हम जानते हैं कि बंगला स्पीकिंग जो पॉपुलेशन थी, जो बंगला स्पीकिंग मुसलमान थे, उनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा अत्याचार किया जा रहा था। अत्याचार करने वाले और कोई नहीं बल्कि वेस्ट पाकिस्तान के लोग थे। वेस्ट पाकिस्तान के लोगों का अक्सर ये मानना था कि ये जो ईस्ट पाकिस्तान में रहने वाले बंगाली स्पीकिंग मुसलमान हैं, ये सच्चे मुसलमान नहीं हैं, क्योंकि कोई भी मुसलमान जो होगा वो उर्दू में बात करेगा, वो कभी भी बंगाली भाषा में बात नहीं करेगा। अब भाषा एक ऐसी चीज़ है जो लोगों को बहुत ही ज़्यादा प्रभावित करती है और भाषा एक ऐसी चीज़ है जो लोगों को एक इमोशनल सेंटीमेंट देती है। अब क्योंकि इस कारण से बार-बार ईस्ट पाकिस्तान में उर्दू का इम्पोजिशन हुआ, तो ईस्ट पाकिस्तान के अंदर एक फॉल्ट लाइन हमेशा से तैयार थी और भारत की आर एन ए डब्ल्यू ने अपने क्रिएशन के बाद सिर्फ इस फॉल्ट लाइन को नर्चर करके इसको हम लोगों ने इवेंचुअली bangladesh के क्रिएशन में डिलीवर किया। और आज की डेट में ये बात डॉक्यूमेंटेड है कि भारत की ओर से मुक्ति बहिनी जैसी संस्थाओं का क्रिएशन किया गया। मुक्ति बहिनी जैसे फोर्सेस को, वॉलंटियर्स को इकट्ठा करके छोटे-छोटे ग्रास रूट लेवल सेल्स बनाए गए, जिन्होंने सेपरेटिज्म की पूरी मूवमेंट को ईस्ट पाकिस्तान में चलाया। और एक राइट अपॉर्चुन मोमेंट पे जब 1971 में इवेंचुअली इलेक्शन के बाद ऑपरेशन सर्चलाइट चलाया गया वेस्ट पाकिस्तान की ओर से, तो उस ऑपरेशन सर्चलाइट के इवेंचुअल कंक्लूजन में फाइनली भारत ने ईस्ट पाकिस्तान की टेरिटरी को तोड़वा के bangladesh क्रिएट किया। bangladesh के क्रिएशन के बाद जो bangladesh में सबसे इंपॉर्टेंट लीडर जो उस समय जिसने पावर ली, उसका नाम था शेख मुजीबुर रहमान। और शेख मुजीबुर रहमान अवामी लीग पार्टी के थे और अवामी लीग की यही वो पार्टी है, शेख मुजीबुर रहमान के लीनिएज वाली ही वो पार्टी है जिसकी डिसेंडेंट है आज की डेट में शेख हसीना। तो भारत के रिश्ते शेख मुजीबुर रहमान से उस समय से अच्छे थे और भारत ने शेख मुजीबुर रहमान को उस समय जो है bangladesh के पहले हेड के तहत जब हमने उनको उस पोजीशन पे स्थापित किया, तो जाहिर सी बात है कि अवामी लीग के और भारत के रिश्ते बहुत ही ज़्यादा डीप होंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि एक बड़ा आयरॉनिकल गेम प्लान देखिए, पूरे शीत युद्ध में कोल्ड वॉर के दौरान अमेरिका का एलाई था पाकिस्तान, और पाकिस्तान आप जानते हैं कि दो टुकड़ों में बटा हुआ था, वेस्ट और ईस्ट पाकिस्तान में। 1971 में जब ईस्ट पाकिस्तान की टेरिटरी तोड़कर उस ईस्ट पाकिस्तान में जब हमने bangladesh बनाया, तो ये तमाच एक पाकिस्तान के मुंह पे नहीं बल्कि ये उल्टे हाथ का घुमेरी चमाट जो होती है वो थी अमेरिका के मुंह पर। और वो अमेरिका के मुंह पर इस कारण से थी क्योंकि अमेरिका का सबसे बड़ा एलाई था पाकिस्तान उस समय। और हमने जब ये ताकत दिखाई कि हमने अमेरिका के एक एलाई के इतने दो टुकड़े करके उस टुकड़े का एक नया देश क्रिएट कर दिया, तो अमेरिका उस समय कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रहा। और उस समय अमेरिका में एक सबसे निहायती घटिया किस्म का इंसान जिसका नाम हेनरी किसिंजर था, जो अभी चंद दिन पहले ही मरा, वो बंदा उस समय उसने इस चीज़ को बड़ा पर्सनल ले लिया कि भाई ये जो चीज़ हुई है कि भाई भारत ने ईस्ट पाकिस्तान को तोड़ के bangladesh बना दिया, ये कैसे कर दिया? क्योंकि ये उसके स्ट्रेटेजिक थिंकिंग और स्ट्रेटेजिक कैलकुलस का तो गेम प्लान कभी था ही नहीं, पर हमने उसको भी आउटस्मार्ट कर दिया। अब जब ये हुआ तो आप सोचिए कि bangladesh एक ऐसी टेरिटरी है जो कि कहने को तो एकदम पाकिस्तान के खिलाफ होके बनी और एकदम US के खिलाफ होके बनी, लेकिन आयरॉनिक, आयरनी की बात यह है और आयरॉनिकल है कि 1971 में जब bangladesh बना, 1972 में, 1972 में सबसे पहले अमेरिका ने आकर bangladesh को रिकॉग्नाइज किया। और जैसे ही ये हुआ कि जैसे ही अमेरिका ने bangladesh को डिप्लोमेटिक रिकग्निशन दी, उसके बाद एक ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप साइन कर कर डिप्लोमेटिकली उन दोनों ने अपने रिश्ते एक्सप्लोर करे। भारत इस गेम प्लान को समझ गया। भारत ने ये चीज़ देखी कि अमेरिका अगर bangladesh को डिप्लोमेटिक रिकग्निशन दे रहा है, इसका सबसे क्लियर कट इंडिकेशन ये है कि bangladesh की टेरिटरी का अब अमेरिका कुछ प्रयोग करेगा और भारत के खिलाफ वो बदला लेगा। अब एक बदला तो यही हो सकता था कि भाई अमेरिका जो अभी तक नॉर्थ ईस्ट में इंसर्जेंसी चला रहा था उस इंसर्जेंसी को बढ़ावा दे, पर वो चीज़ तो पॉसिबल अब थी नहीं, क्योंकि bangladesh के अंदर जो हेड ऑफ द स्टेट था वो शेख मुजीबुर रहमान था, और शेख मुजीबुर रहमान ये कहना गलत नहीं होगा कि एक प्रकार का india का ही एसेट था, और अगर वो india का एसेट था तो वो bangladesh की टेरिटरी का प्रयोग भारत के खिलाफ किसी भी गतिविधियों को तो होने में सक्षम होने नहीं देगा। तो जाहिर सी बात थी कि भाई अगर ऐसी परिस्थिति आती है कि इस सिनेरियो में मान लीजिए कि हम ये देखते हैं कि भाई अगर अमेरिका bangladesh.
ओके जी, और ये रिपोर्ट आप लोगों ने देखी है। यहाँ पे किस तरह कंटिन्यूअसली india ने अमेरिका के साथ जंग में, पाकिस्तान के साथ फाइट में bangladesh में काम किया, bangladesh को अपना बनाया और आज भी शेख हसीना के थ्रू bangladesh के साथ अपनी जो दोस्ती है, अपने जो ताल्लुकात हैं, उनको मजबूत किया हुआ है india ने। अब यहाँ india ने किस तरह पूरा का पूरा जो गेम है पलटा, अमेरिका को शौक दिया। अमेरिका जो चाहता था कि अ, india जो है उसका लाइक उनसे जो है उनका पार्ट छीन लिया जाए और पाकिस्तान चाहता था कि कश्मीर उनको दे दिया जाए। तो इस चीज़ को देखते हुए india की जानिब से ये पूरा का पूरा गेम जो है प्ले किया गया कि जैसे ही अ, ब- जो बंगालीज़ हैं उनकी फ़ाइट स्टार्ट हुई तो यहाँ पे india ने अपना काम करना स्टार्ट किया और इस फाइट के अंदर एंटर होके bangladesh को आज़ादी दिलाई। यहाँ ये चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट है कि किस तरह कॉन्टीन्यूसली india ने bangladesh के अंदर अपने जो पंजे हैं वो गाड़े हुए हैं और शेख हसीना कॉन्टीन्यूसली प्राइम मिनिस्टर बन के आ रही हैं। अब जब वो अपना ये पाँच साल मुकम्मल करेंगी तो उसके बाद वो एटी वन ईयर्स की होंगी, ठीक है। और यहाँ पे बहुत सारे लोग इस बात चीज़ इस चीज़ पे भी बात कर रहे हैं कि आखिर bangladesh का फ्यूचर कौन है, शेख हसीना के बाद कौन आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ जो है कही जा रही है। साथ ही इस चीज़ पे बात की जा रही है कि bangladesh में भी चाइना की तरह वन पार्टी सिस्टम जो है आ चुका है कि शेख हसीना अपने अलावा किसी दूसरी पार्टी को आने ही नहीं दे रही और जो भी कोई पार्टी उनको मजबूत नज़र आती है उसको डंडे के ज़ोर पे, ताकत के ज़ोर पे दबा दिया जाता है। अब आप लोग क्या कहेंगे इस हवाले से? आप लोगों का जो भी कहना है, आप लोगों का जो भी एनालिसिस है, आप लोग लाजमी बताएं comment सेक्शन में। वीडियो को आप लोग लाजमी लाइक करें, लाइक का बटन सामने है उसे जल्दी से क्लिक करें, वीडियो को लाजमी शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा आप लोग मुझे ज्वाइन करना चाहते हैं तो मेरा फेसबुक का पेज है, वहाँ पे मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। I will see you guys, till then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।